नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं पंचांग के बारे में। 12नवंबर 2022 शनिवार का दिन है। मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि और नक्षत्र है मृगशिरा। सिद्धि नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह तैंतालीस से दोपहर बारह छब्बीस तक और राहु काल का समय सुबह नौ तीस से सुबह ग्यारह बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। बात करते हैं आज के राशिफल की। वृश्चिक वालों, आज दिन कुछ मामलों में थोड़ा सा भारी है, तो ऐसे में देखिए अपनी योजनाओं का खुलासा आप अन्य लोगों के सामने ना करें कि आप क्या करने वाले हैं, आप क्या करना चाहते हैं। वैसे तो आज स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है और अगर वाहन चलाते हैं तो थोड़ी सी सावधानी से चलाइएगा। वैसे इनकम के नए स्रोत आज बनने के योग हैं और किसी अनजान लोगों पर तत्काल भरोसा मत कीजिएगा, ये बहुत आवश्यक है। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय मत लीजिए। और साथ ही आज के दिन अभी तक जो आपने, आप अपने करियर और नौकरी के मुद्दों में व्यस्त हैं, जिसकी वजह से आप अपने अपनों के साथ समय व्यतीत नहीं कर पा रहे, आज थोड़ा सा अपनों के लिए भी आप समय निकालते नजर आएंगे। वैसे शनि मंत्र का जप कर सकें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो आज आपके स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखना है। किसी ऊंची, किसी से भी ऊंची आवाज़ में बात आज मत कीजिए, वरना रिश्तों में खटास आ सकती है। और खुद में थोड़ा बदलाव लाइए। व्यापारियों के लिए उत्तम दिन है, रुके हुए कार्य पूरे होंगे और माँ का स्वास्थ्य भी पहले से उत्तम दिख रहा है। वैसे आज अगर आप चाहें बहता हुआ जल आसपास हो तो आप एक मुट्ठी काला तिल भी प्रवाहित कर सकते हैं, आपके लिए उत्तम रहेगा। पारिवारिक जीवन उत्तम है, बच्चों से प्रेम बढ़ेगा, उनके साथ कहीं घूमने फिरने जाने के प्लान बन सकते हैं। और आज मन में निराशा, नकारात्मकता का प्रभाव थोड़ा है, तो नौकरी में कार्य क्षेत्र में बढ़े, यहाँ पर थोड़ा सा देखिए खर्चा वगैरह भी बढ़ेगा और कार्य क्षेत्र में आपकी वृद्धि होगी पॉजिटिव, लेकिन मानसिक शांति के लिए आपको प्रयास करना होगा और क्रोध से बचिए। कुटुंब परिवार में धार्मिक कार्य हो सकते हैं। वस्त्र पर खर्च थोड़ा बढ़ सकता है। शैक्षणिक कार्यों में तरक्की मिलेगी, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया है, आपको टेंशन नहीं लेना, पढ़ाई लिखाई करें और गायत्री मंत्र जरूर पढ़ें ताकि सही समय पर सही डिसीजन ले पाएँ और आप पढ़ा लिखा आपको याद रहे। लंबी दूरी की यात्रा के योग है, आपके जो सीनियर अफसर हैं उनसे मतभेद ना हो जाए उसका ध्यान रखिएगा। वैसे आपका आज जो धन आने के जो क्षेत्र स्रोत हैं वो बढ़ेंगे। मेहनत पर विश्वास करें। कुछ मामलों में शांति से निर्णय लेंगे तो लाभ होगा।
पैरों में दर्द या चोट चपेट जैसी।
ऐसी चीजें हैं, थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। केवल एक दिन को नज़र में रखकर जीने की आदत को छोड़ दें। जरूरत से ज़्यादा पैसा और वक्त खर्च ना करें। और आज भविष्य की नींव अगर आप रखें तो उत्तम है, लेकिन आज के दिन खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल रखना है और यात्रा वगैरह पर भी थोड़ा ज़्यादा खर्च हो रहा है, इसका भी ध्यान रखें। लव लाइफ में उत्तम दिन है क्योंकि प्रेम विवाह होने के योग हैं, आप उनको प्रभावित कर पाएंगे। प्रेम का इजहार करने के लिए भी बढ़िया दिन है और वैवाहिक संबंध बढ़िया है, क्योंकि लंबी दूरी की यात्रा आपके जीवन के साथी के साथ आज बनता हुआ नजर आएगा। तो आज आय के नए स्रोत भी आपको मिलेंगे। आपका शुभ रंग है नीला, भाग्य साथ निभाएगा साठ प्रतिशत, भाग्यांक आठ है। फिलहाल विदा लेंगे। लाइव से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।